सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरूजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेक्लोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए लैप्टॉप उम्मीद है आपको वीडियो ज़रूर पसंद आएगा रमश्कार दोस्तों मेरा नाम है गौरव आप देख रहे हैं टेक्निकल गुरूजी चलिए शूरू करते हैं तो मतलब ये जो ThinkPad X1 Fold है इसको लिनोवो ने एक बार पहले दिखाया था शोकेस किया था करीब में 2019 में लेकिन अभी इसको फॉर्मरली ओफिशली लाँच कर दिया है जहां पर ये मतलब दोस्तों ने लैप्टॉप है अपने आप में मतलब काफी कमाल है दुनिया का पहला लैप्टॉप है जो कि आता है एक foldable OLED screen के साथ में जहां पर साथ में 5G connectivity का option भी available है और मतलब इसको अगर आप देखें पहले दर में तो आप खुद ही confused हो जाएंगे बिकॉज ऐसा दुस्तों device मैंने भी in fact आद से बारे कभी देखा नहीं था जहां पर हमारे पास में है 13.3 इंचिस का QXGA 4-3 expectation के साथ में आने वाला OLED display और ऐसे में दोस्तों यहां पर आप इसको बस अगर fold करते हैं तो यह किसी book की तरह fold हो जाता है मतलब यहां पर जो use के scenarios है वो बहुत सारे हैं आप इसको landscape में use कीजिए portrait में use कीजिए इसको fold करते हैं किसी book की तरह use कीजिए या दूस्तों clamshell mode में किसी traditional laptop की तरह use कीजिए in fact आप साथ में एक keyboard को attach भी कर सकते हैं तो जो काफी sleek है और wirelessly charge हो जाता है सीधा आपके इसी x1 fold से और जब आप इसको बंद कर लेते हैं keyboard के रहते हुए तो जो काफी आपको एक compact दूस्तों मिल जाती है complete इसकी body किसी book की तरह तो साथ दूस्तों एक tray है जहां पे आप अपना sim card लगा पाएंगे 5G के लिए साथ में power lock and lock button उसके लावा volume rockers हैं कुछ दूस्तों यहां पे vents हैं fans के लिए और जो back है वो आता है leather finish में जहां पे दूस्तों ये बड़े आराम से आपको एक natural feel देता है अगर आपसे बात करता तो काफी अच्छा हमें जो है वो लगने वाला है जहां पे in fact एक kickstand भी है जिसके चलते आप इसके पूरे बड़े screen का मज़ा उठा सकते हैं बड़े आराम से तो मतलब जो use case scenarios है वो बहुत सारे हैं और अगर दूस्तों से बात करता हूं मैं SME processor की तो इसमें लगा है Intel का lake field processor जहां पे यह मतलब battery life और performance दोनों का एक अच्छा mix में कहूंगा जहां पर दूस्तों up to 1TB storage का option है 8GB RAM के साथ में और जो battery है वो भी दूस्तों आती है fast charging capacity के साथ में जहां पे जो total capacity है battery की वो है 50Wh की और 5MPixel का यहां पे webcam है और Dolby speakers होगर available तो मतलब एक complete package कहूंगा काफी compact form factor में और मतलब दूस्तों जादू होता है ना एको के सामने कि आपका screen fold हो रहा है यह अपने आप में बहुत ही अच्छी बात है जहां पर लिनोगों के हिसाब से दूस्तों यह काफी rugged और durable भी है तो काफी एक अच्छा मैं मतलब experience कहूंगा क्योंकि मैंने यह पहली बार द ठीक है लेकर यहां पर दूस्तों लिनोवों से अगर मैं आपको बताऊं complete details तो यह चार साल पहले इसका development शुरू हो गया था और काफी engineering challenges के बाद में दूस्तों यह device सामने आया है X1 Fold जो अलग-अलग scenarios में आपको अलग-अलग तरीके से मतलब काफी मदद करेगा इस device को use क चारने में फिर चाहे दोस्तों आपको एक बहुत ही compact से device चाहिए हो clamshell मोड में या फिर आपको एक बड़ा सा tablet चाहिए हो in fact दोस्तों यहां पर जो active pen है उसके चलते pen input भी available है touchscreen तो खेर है ही और साथ में आप keyboard लगाए है तो आप एक laptop का मज़ा भी उठा सकते हैं तो मतलब काफी सारे options हैं इसी लिनोवो के ThinkPad X1 Fold में जहां पर उसको अगर अपसे बात करता हूँ weight की तो वो भी इतना ज़ा नहीं है जो की है करीब 2 pounds का और जो शुरुआती कीमत उसके होने वाली है वो है 2500 dollars और यह मिलना शुरू हो जाएगा 2020 के करीब mid से जहां पर Windows 10 है साथ में Windows 10 X का भी एक option अवेबर हो जो कि दूस्तों मेलेगा तोला सा बाद में लेकिन यह है पूरी कहानी इसी हमारे पास में काफी मतलब किसको क्या बोले लैप्टॉप बोले या टेबलेट बोले या फोल्डिबल लैप्टॉप या एक दिखने में काफी मतलब जो इंपर आप्ट क इसको काफी अच्छा लगाई इसको experience करते हुए बाखे केर आप इस वीडियो दोस्तों को भी लाइक और शेयर कर दीजिए और दीजिए पताईए कॉमेंट्स में कि आपके इसके बारे में खेर क्या कहना है दोस्तों बस लावड़ों में इतना है अगर आपका कोर्सल अगर आपने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है तो लाइक भी रुड़े शेयर भी कर दीजिए और चैलम सब्सक्राइब कर दोस्तों को लेकर आथा लेता हूँ दोस्तों वीडियो में इतना ही जय हिंद वन्दे मात्रम